नमस्कार, मैं हूं अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज हम डिस्कस करेंगे arc welding के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले आज हम समझेंगे ये Arc होती क्या है और ये डेवलप कैसे होती है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, एक इलेक्ट्रिक सर्किट बनाते हैं। मान लीजिए ये मेरा एक इलेक्ट्रिक सर्किट है। फिर उस सर्किट को हम क्या करते हैं, अलग करते हैं किसी भी दो कंडक्टर से। मान लीजिए इसमें मेरे दो कंडक्टर, एक इलेक्ट्रोड को मान लीजिए, एक वर्क पीस को मान लीजिए। इसको जब हम अलग करेंगे यानी एक सुफिशिएंट गैप बनाकर इन दोनों को अलग करेंगे। अब होता क्या है, जैसे ही इन दोनों को अलग करते हैं इनके बीच में जो गैप होता है, मान लीजिए ये मेरा इलेक्ट्रोड है और ये वर्क पीस है, इसको मैंने अलग कर दिया तो यहाँ पे इसके बीच में क्या है, एयर है। एयर क्या है, एक गैस है। तो यहाँ पे जो हमारा सर्किट में जो करंट फ्लो हो रहा होता है उसकी वजह से ये गैस आयोनाइज्ड हो जाती है। आयोनाइज्ड का मतलब ये होता है कि जो नेगेटिव पार्टिकल है वो पॉजिटिव पार्टिकल की तरफ बहुत हाई रेट ऑफ एस्केलरेशन से कोलाइड करते हैं। इतने हाई रेट ऑफ ऑस्किलरेशन से कोलाइड करते हैं कि इन दोनों के बीच में हाई हीट जनरेट होती है। इसी आयोनाइजेशन, आयोनाइज्ड गैस को प्लाज्मा भी कहा जाता है। ये जो हमारी प्लाज्मा है या फिर हम इसे हीट एनर्जी कहें, इसी को हम Arc कहते हैं। इस तरह से ये डेवलप की जाती है। चलिए अब हम थोड़ा सा Arc और spark में भी डिफरेंस को समझते हैं कि Arc और spark में क्या डिफरेंस है। बेसिकली दोनों ही हम इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू ही प्रोड्यूस करते हैं, मगर जो मेन डिफरेंस है वो ये होता है, जो spark होता है वो इंस्टेंटेनियसली होता है, यानी क्षण भर के लिए ही होता है, जबकि जो हमारी Arc होती है वो कंटिन्यूसली सप्लाई होती है। Arc को प्रोड्यूस करने के लिए हमें हाई पावर की जरूरत पड़ती है, जबकि spark को प्रोड्यूस करने के लिए हमें एक स्मॉल करंट की भी ज़रूरत पड़ सकती है। वहाँ पे जो मेन होता है उसका ओरिजिन वो वोल्टेज के थ्रू होता है, मगर यहाँ पे इसको प्रॉपर करंट के थ्रू ही ओरिजिन किया जाता है, यानी जनरेट किया जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब सबसे पहले हम arc welding के टाइप को समझते हैं कि किस टाइप की वेल्डिंग है। तो arc welding जो होती है हमारी, वो फ्यूजन वेल्डिंग का एक टाइप है, यानी यह है हमारी एक फ्यूजन वेल्डिंग। आगे बढ़ते हैं। देखिए अब बात करते हैं कि arc welding होती क्या है। अगर हम इलेक्ट्रिक एनर्जी को हीट एनर्जी में कन्वर्ट कर दें, और ये कैसे करेंगे, जैसे मैंने अभी आपको बताया, तो वो जो हीट एनर्जी प्रोड्यूस हुई है उसके थ्रू ही हम यहाँ पे वर्क पीस और इलेक्ट्रोड को आपस में मेल्ट करवा के, फ्यूज करवा के आपस में मिला देते हैं, और सॉलिडिफाई होने पे जिस तरह की वेल्डिंग हमें मिलती है, इस वेल्डिंग को हम arc welding के नाम से जानते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके working principle को समझते हैं। देखिए ये मेरा working principle का एक टिपिकल diagram है। ये मेरा पावर सोर्स है, इससे मैंने दो केबल को कनेक्ट किया है। एक केबल मेरे वर्क पीस के साथ कनेक्टेड है जो कि एक क्लैम्प की हेल्प से बंधा हुआ है। दूसरा केबल मेरे होल्डर से कनेक्टेड है और होल्डर और केबल को कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे मैं एक क्लैम्प का यूज़ करता हूँ, जिसे हम इलेक्ट्रोड होल्डर के नाम से भी जानते हैं। होता क्या है, अब जैसे ही हमारे यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई होती है, यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक सर्किट बन जाता है। जैसे ही हम इलेक्ट्रोड को वर्कपीस से हटाते हैं तो हमारी क्या जनरेट होगी, Arc. ये हमारी Arc जनरेट हो गई है कुछ इस तरह से। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ समझिए, यहाँ पे देखिए यहाँ पे गैप बन रहा है वर्क पीस के बीच में और यहाँ पर हमारा इलेक्ट्रोड के बीच में गैप बन रहा है। इसको कहा जाता है Arc लेंथ। थोड़ा इसको समझ लेते हैं ये Arc लेंथ होती क्या है, फिर हम उसको आगे बढ़ाएंगे। देखिए Arc लेंथ सिंपल सी बात है, हमारा जो इलेक्ट्रोड का ये टिप है बॉटम टिप और ये वर्कपीस का जो टॉप टिप है, इसके बीच, बीच में जो लेंथ होती है उसको Arc लेंथ कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन आया है एग्जाम में कि Arc लेंथ कितनी होती है, यानी इसकी हाइट कितनी होगी। तो याद रखना जितना डायामीटर का हमारा इलेक्ट्रोड है, यहां लिख देता हूं, diameter of electrode is always equal to the arc length. ये हमारी एक करेक्ट प्रोपोर्शन की Arc लेंथ हमेशा जनरेट होगी। कितनी होगी, जितने डायमीटर का हमारा इलेक्ट्रोड होगा। अब इसमें ना दो चीज और आ जाती हैं, एक को कहा जाता है कई बार शॉर्ट Arc, ओके, और दूसरे को कहा जाता है लॉन्ग Arc. अब ये शॉर्ट Arc और ये लॉन्ग Arc क्या होती है इसको समझिए। देखिए हमारा जो प्रॉपर क्या है, अगर हमारी लेंथ प्रॉपर डायामीटर के इक्वल है तो हम उसको करेक्ट यानी न्यूट्रल Arc लेंथ कहते हैं। अगर इसका लेंथ इसके डायामीटर से बढ़ जाए तो उसको कहा जाता है लॉन्ग Arc लेंथ, और अगर इसके डायमीटर की डाया से वो लेंथ से कम हो जाए तो उसे कहा जाता है शॉर्ट Arc. दोनों की एडवांटेज और डिसएडवांटेज अलग है, हम इसको नेक्स्ट Lecture में और डिटेल में डिस्कस करेंगे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ पे क्या होती है, यहाँ पे गैसों का आयोनाइजेशन होता है इस Arc लेंथ के बीच में, और गैसों का आयोनाइजेशन एक तरह से प्लाज्मा स्टेट को कहा जाता है। इसी से जो हमारी हीट एनर्जी डेवलप होती है उसी के थ्रू हम यहाँ पे वेल्डिंग को परफॉर्म करते हैं। यही है हमारा arc welding का प्रिंसिपल। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं हम, हमें इस PowerSupply को, इसे सप्लाई करने के लिए किन किन PowerSupply की जरूरत पड़ेगी। तो चलिए PowerSupply को यहाँ पे बात करते हैं। PowerSupply, देखिए PowerSupply को मेनली दो भागों में डिवाइड किया गया है।
पहला जो है हमारा एसी करंट, अल्टरनेट करंट, जिसे अल्टरनेट करंट आप जानते हैं, ओके। और दूसरा है होता हमारा डायरेक्ट करंट, जिसे डीसी करंट के रूप में जाना जाता है। देखिए एसी करंट में किसी भी प्रकार की कोई Polarity नहीं होती, आप इसे डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं arc welding को परफॉर्म करने के लिए। मगर यहाँ पे हम बात करेंगे डायरेक्ट करंट की। देखिए डायरेक्ट करंट को आप डायरेक्ट यूज नहीं कर सकते, इसको आपको Polarity के रूप में यूज करना पड़ेगा। अब इसको थोड़ा समझ लेते हैं, इसमें यूज होने वाली Polarity को। ओके, एक को कहते हैं हम Straight Polarity, ओके, सेकंड को कहते हैं हम Reverse Polarity. ठीक है, दोनों को समझने से पहले हम इस Polarity वर्ड को समझते हैं कि Polarity वर्ड क्या बताता है। देखिए Polarity वर्ड हमें ये बताता है कि किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में जो हमारे करंट का जो फ्लो होगा, यानी जो हमारे इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं वो किस डायरेक्शन में होते हैं, यानी ये डायरेक्शन का बताता है, केवल डायरेक्शन को इंडिकेट करता है ये। अब इसमें हम एक चीज समझिए, हमारे पास डीसी वेल्डिंग में Polarity दो प्रकार की होती है, एक पॉजिटिव होती है, एक नेगेटिव होती है। अब हम आप पॉजिटिव और नेगेटिव को कैसे डिफरेंशिएट करते हैं इसको समझिए। देखिए हमारी Straight Polarity उन Polarity को कहा जाता है जहां पे हमारा वर्क पीस तो पॉजिटिव हो जाएगा और हमारा जो इलेक्ट्रोड है वो नेगेटिव हो जाएगा। इसको मैं एक diagram के थ्रू अगर मैं समझाऊं, मान लीजिए ये मेरे PowerSupply से ये मेरा इलेक्ट्रोड कनेक्टेड है, ओके, ये मेरा नेगेटिव है, ओके, सेकंड मेरी PowerSupply से यहाँ पे मेरा वर्क पीस कनेक्टेड है, ये मेरा वर्क पीस है जो कि मेरा पॉजिटिव है। तो इस तरह की जो हमारी Polarity होगी, यहाँ पे क्या बता रहा है, डायरेक्शन ऑफ फ्लो इलेक्ट्रॉन, यानी नेगेटिव हमारे इलेक्ट्रोड की तरफ जा रहे हैं और पॉजिटिव मेरे वर्क पीस की तरफ फ्लो हो रहे हैं। तो ये कैसी Polarity हो गई मेरी डीसी में हो गई Straight Polarity. तो इसे कहेंगे DCSP, यानी डायरेक्ट करंट Straight Polarity के नाम से इसे भी जाना जाता है। दूसरी बात कर लेते हैं, देखिए इस Polarity को किस दूसरे नामों से भी इंडिकेट कर सकते हो। डायरेक्ट करंट यूज कर रहे हो आप तो डीसी। अब देखिए इलेक्ट्रोड कैसा है आपका, नेगेटिव, तो इलेक्ट्रोड के लिए ई और नेगेटिव के लिए एन। दूसरा इसे इस नाम से भी जाना जाता है। तीसरा देखिए इसके नाम को कैसे इंडिकेट कर सकते हैं, डायरेक्ट करंट यूज कर रहे हैं इसमें भी हम डीसी। अब वर्क पीस कैसा है हमारा, पॉजिटिव, तो वर्क पीस पॉजिटिव, यानी Straight Polarity को चार नाम, तीन नाम से अलग से इंडिकेट कर सकते हैं, DCSP direct current straight polarity, direct current electrode negative, direct current work piece positive. आप इतना दिमाग में याद रखिए, स्ट्रेट का मतलब है वर्क पीस पॉजिटिव, ये आप खुद ब खुद निकाल लेंगे। अब बात कर लेते हैं हम इसका यूज कहाँ करते हैं, इसका Straight Polarity का, और क्यों करते हैं, ये नेगेटिव क्या होता है, ये पॉजिटिव क्या होता है, इसको समझते हैं।
देखिए जो हमारा नेगेटिव और पॉजिटिव ये बताता है कि किस पॉइंट पर, यानी नेगेटिव के साथ अगर कोई चीज़ है तो उसके अंदर हीट का जनरेशन कितना होगा, पॉजिटिव के साथ कितना होगा। तो याद रखना जब भी हमारा जो पॉजिटिव होता है, मान लीजिए ये मेरा पॉजिटिव टर्मिनल है, पॉजिटिव टर्मिनल में हमेशा जो हीट का जनरेशन होता है वो सत्तर परसेंट होता है, और जो नेगेटिव टर्मिनल होता है वहाँ पे हीट का परसेंट केवल तीस परसेंट होता है। तो इससे क्या पता चलता है, इससे ये पता चलता है कि मेरा जो यहाँ पे PowerSupply है, जो वर्क पीस है, यहाँ पे हीट का जनरेशन कितना होगा। Straight polarity की बात कर रहा हूँ अभी, यहाँ पे सत्तर परसेंट होगा हीट का जनरेशन और इलेक्ट्रोड में होगा तीस परसेंट। इससे क्या समझ में आता है, इससे ये समझ में आता है कि जो वर्क पीस है इसको जितनी ज़्यादा आप हीट दोगे उतनी जल्दी ये गर्म होगा, और जिसको जितना कम दोगे उतना कम वो गर्म होगा। इससे आप एक चीज़ कॉमन सेंस लगाइए कि इसका प्रयोग हम कहाँ करेंगे। इसका प्रयोग हम उस जगह करेंगे जहाँ पे हमें वर्क पीस को जल्दी गर्म करना पड़ेगा, और हमें केवल उन्हीं वर्क पीस को जल्दी गर्म करना पड़ता है जिनकी थिकनेस ज़्यादा होती है। तो इसे आप ऐसे ही लिख सकते हैं, इसका यूज़ कि जो मोटी शीट है यानी थिन और थिक शीट जो है, ओके, यानी मोटी चादरों में, मोटी, ठीक है, इतनी थिक शीट्स में हम इसका यूज करते हैं, क्योंकि जितनी ज़्यादा थिक होगी उतना उसको जल्दी गर्म करने की ज़रूरत होती है, इसलिए हम वहाँ पे Straight Polarity का यूज़ करते हैं। तीसरा, हम इसकी एप्लीकेशन की बात कर लेते हैं कि कौन सी वेल्डिंग एप्लीकेशन में हम Straight Polarity का यूज़ करते हैं। तो दोस्तों याद रखना, प्लाज्मा arc welding में हम हमेशा Straight Polarity का यूज़ करते हैं। इसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। देखिए arc welding का जो टेम्परेचर होता है, जब वहाँ पे Arc जनरेट होती है तो वो तो ऑलमोस्ट तीन हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर पाँच हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में होता है, मगर जो प्लाज्मा होती है इसका टेम्परेचर बीस हज़ार डिग्री तक भी चला जाता है। अब बात कर लेते हैं Reverse Polarity की। देखिए रिवर्स, रिवर्स मतलब स्ट्रेट का उल्टा। आपको एक चीज़ समझ में आ गई, इसको समझने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। रिवर्स उल्टा, उल्टा मतलब अब यहाँ पे वर्क पीस को हम नेगेटिव कर देंगे, इलेक्ट्रोड को पॉजिटिव कर देंगे। ये मेरी PowerSupply आई जो कि हमारे इलेक्ट्रोड से कनेक्टेड है, ये मेरा इलेक्ट्रोड है, इसको मैं कर दूंगा पॉजिटिव। और दूसरी मेरी डीसी की PowerSupply आया, ये मेरा वर्क पीस है, इससे कनेक्टेड है, ओके, इसको मैं कर दूंगा नेगेटिव। ये मेरा वर्क पीस है, इसको कर दिया मैंने नेगेटिव। तो इसे कहते हैं Reverse Polarity. तो इसे कहा, कैसे कहा जाएगा, DCRP, direct current reverse polarity. एक नाम इसका ये हो गया। अब इसके दो नाम और देखेंगे इसकी तरह। तो दूसरा नाम क्या होगा, सोचिए, डायरेक्ट करंट हमेशा डीसी यूज करेंगे, उसके बाद इलेक्ट्रोड कैसा है, पॉजिटिव, इलेक्ट्रोड पॉजिटिव, ठीक है, हर एक का पहला word direct current electrode positive. दूसरा बताइए वर्कपीस के रेफरेंस में क्या हो जाएगा, डायरेक्ट करंट, ये क्या है, वर्कपीस डब्लू, और कैसा है, नेगेटिव, W N, ठीक है, इसको तीन नाम से इंडिकेट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हम इसका यूज में, कहाँ यूज करेंगे इसका यूज, क्योंकि हमारा इलेक्ट्रोड ज़्यादा हीट लेगा, कितनी, यहाँ पर सत्तर परसेंट हीट जनरेट होगी और यहाँ पे होगी केवल तीस परसेंट। तो इससे पता चलता है कि जो पतली चादरें हैं, जो हमारी थिन शीट्स हैं, थिन शीट्स के जितने भी मटेरियल हैं या वेल्डिंग जिन्हें करनी होती है, वहाँ पे हम reverse polarity का यूज़ कर लेते हैं। देख लेते हैं कि कुछ कुछ एग्जाम्पल इसके, जैसे एम आई जी हो गई, ओके, टी I जी हो गई, एस ए डब्ल्यू हो गया, समर्स arc welding, इनमें हम reverse polarity का यूज़ करते हैं। भूलना मत, straight polarity में हम केवल प्लाज्मा arc welding यूज़ करेंगे, reverse polarity में हम जनरली ज़्यादा वेल्डिंग का एप्लीकेशन यूज़ करते हैं। ये था हमारी डीसी में straight polarity और reverse polarity. अब एक लास्ट टॉपिक इसमें जो बचता है वो ये बचता है कि DepthofPenetration. यहाँ पे लिख देते हैं इसे भी, DepthofPenetration. पेनिट्रेशन मतलब वो कितना गड्ढा करेगी, कितना मटेरियल को खा जाएगी, इनमें समझ लेते हैं। चलिए सबसे पहले हम straight polarity को देख लेते हैं। देखिए straight polarity में जो हमारा वर्क पीस है, मान लीजिए मेरा वर्क पीस है, ओके, इसमें ये इसकी सेंटर लाइन मान लीजिए थोड़ा नीचे बन गई है, सेंटर लाइन समझ लीजिए। इसके अंदर अगर मैं यूज़ करूं, DepthofPenetration कितनी होगी, इसके अंदर बहुत ज़्यादा हो जाएगी। अभी मैंने आपको रीज़न बताया, ये पूरा वर्क पीस कैसा है, बहुत गर्म है, जितना गर्म होगा उतनी DepthofPenetration उसमें ईजिली हो जाएगी। तो ये जनरली हमारी सेंटर लाइन को भी क्रॉस कर जाता है, इतनी हाई इसमें DepthofPenetration होता है। बात करते हैं reverse polarity की। देखिए reverse polarity में हमारा वर्क पीस कैसा है, थोड़ा कम गर्म है, इलेक्ट्रोड ज़्यादा है, इसलिए DepthofPenetration इसका कम रहता है as compare to straight polarity. मान लीजिए ये मेरी सेंटर लाइन है, इसमें जो DepthofPenetration है वो देखिए मात्र इतना रहेगा। इसका कारण क्या होता है, ये पतली चादरों में यूज़ किया जाता है। आप इसको ज़्यादा रखेंगे तो ये पूरी की पूरी चादर को ही मेल्ट कर जाएगा और ख़राब कर देगा, इसलिए इसमें DepthofPenetration कम होता है। Reverse polarity में एग्जाम में पूछ ले DCEP का DepthofPenetration, ये डी, DCWN का, ये reverse polarity का, ये नाम से कंफ्यूज नहीं होना है। अब एक लास्ट और समझ लेते हैं हम एसी वेल्डिंग का। एसी वेल्डिंग का DepthofPenetration क्या होता है। देखिए एसी वेल्डिंग में जो हमारी हीट का जो जनरेशन होता है ना, वो इलेक्ट्रोड पे भी पचास परसेंट होता है, वर्क पीस पे भी पचास परसेंट होता है, तो इसलिए एसी वेल्डिंग का DepthofPenetration अच्छा कहा जाता है। तो इसका जो होता है ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट सेंटर लाइन के अबाउट आपको मिलेगा DepthofPenetration. ये DepthofPenetration तीनों केस में आपको मैंने रिप्रेजेंट कर दिया है। ये मेरा एसी वेल्डिंग में है। यही है दोस्तों arc welding के बारे में। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you for watching.